Hello friends, welcome back to my kitchen. तो आज मैं बनाने वाली हूँ donuts, जो मैंने बहुत दिन पहले एक बार वीडियो अपलोड किया था। उस टाइम पे मैं थोड़ा गूँगी थी, बात नहीं करती थी, लेकिन अब मैं बात करने लगी हूँ तो आपको अच्छा से ज़्यादा समझ में आएगा। तो यहाँ पर मैंने पानी ले लिया है 100 ml, जिसको मैंने हल्का सा गर्म करके, बस इतना गर्म रहना है कि आपका उंगली उसमें चले जाए, है ना, आपको गर्म ना लगे। तो तीन टीस्पून जो है मैंने यहाँ पर ईस्ट डालकर अच्छे से मिक्स करके इसे कहीं रख दूँगी गर्म सा जगह में। तब तक हमने यहाँ पर आठ कप जो है, एट कप्स हमने मैदा लिया है। तो उसके बाद मैंने यहाँ पर एक और liquid हमने बनाना है अभी। मैंने यहाँ पर चार अंडे लिए हैं और 300 ml milk डाल के इसे अच्छे से मिक्स कर दूँगी और उसके बाद में इसको भी मैं साइड रख दूँगी। यहाँ पे एक बात बोलना चाहूँगी, अगर आप अंडे नहीं डालना चाहते हैं तो आप अंडे मत डालिए, लेकिन थोड़ा सा जो है पाउडर में जो हमारा जो मैदा है ना, उसमें आप एक टीस्पून जितना आपको बेकिंग पाउडर और वन फोर्थ टी स्पून आपको बेकिंग सोडा डाल देना है। तो यहाँ पर हमारा जो आप देख सकते हैं ईस्ट का जो मिक्सचर है वो बहुत अच्छे से ये हो गया था। उसके बाद में मैंने यहाँ पर जो हमारा अंडा और जो Milk है वो भी डाल दिया। उसके बाद में मैंने 100 ml water जो है डालकर इसका एक अच्छा सा soft dough बना लूँगी मैं। उसके बाद में फिर अच्छे से इसे मिक्स कर दूँगी और थोड़ा थोड़ा सा ड्राई था नीचे में तो मैंने हल्का सा एक चम्मच जितना पानी लेकर अच्छे से इसको ये कर दिया है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं हमारा dough में अभी हमको और पानी डालने की ज़रूरत नहीं है। तो मैंने यहाँ पर एक टेबल स्पून जितना बटर लेकर उसे अच्छे से मैं इसमें मिक्स कर दूँगी और उसके बाद में मैं अभी इसको नीचे साफ़ करके मैंने यहाँ पर रख दिया है। अब मैं इसे पटकूँगी बहुत अच्छे से, आपको पटकना, मारना, पीटना, धोना सब करना है इसमें। तो आप देख सकते हैं मैं जैसा कपड़ा धोते हैं मैं ऐसे कर रही हूँ। तो इस तरह से करना है ताकि हमारा जो ईस्ट है ना अच्छे से इसके अंदर एक्टिव हो जाए हमारे जो ये है dough में। तो इस तरह से करने के बाद में मैंने इसको एक बर्तन में रखकर मैंने थोड़ा सा घी ऊपर से डाल दिया। आप बटर या तेल डाल सकते हैं क्योंकि मेरे पास बटर अभी जो था मैंने जो बाहर था वो ख़त्म हो गया, अभी फ्रिज में है तो वो थोड़ा हार्ड है तो मैंने इसलिए घी यूज़ कर लिया। तो दो घंटा रखने के बाद में आप देख सकते हैं हमारा जो dough है पूरा ऊपर आ गया था भर कर। तो अब मैं यहाँ से आधा लूँगी। आधा लेने के बाद में आधा को मैं ऐसे ही ढक के रख दूँगी और फ़िलहाल क्योंकि हमें आधा ही चाहिए, उतना सारा अभी नहीं रोल कर सकते। तो यहाँ पर मेरा जो रोलर है बड़ा सा, ये मैंने आज ही आया है मेरा, अमेज़ोन से मैंने ऑर्डर किया था और मुझे मिल गया आज, बहुत अच्छा है। तो मैंने सोचा इसको यूज़ कर लेती हूँ। तो इस तरह से मैंने यहाँ पर एक कटर लिया है। आप कोई भी कटर ले सकते हैं, आप ग्लास से कट करके और बीच का सेंटर आप जो है बॉटल या उसका कैप से भी आप कट करके इस तरह से निकाल सकते हैं उसका सेंटर।
तो ये donut बन जाएगा। तो अगर आपके पास donut कटर है तो वो यूज़ कीजिए। मेरा पास भी है दो तीन donut कटर, लेकिन उसमें ना छोटे छोटे donut बनते हैं तो इसलिए मैं यूज़ नहीं करती हूँ उसको। पहले पहले मैं ग्लास से बनाती थी, लेकिन अब मैं ये वाला यूज़ कर रही हूँ। तो यहाँ पर मैंने जो है बटर पेपर जो होता है ना उसको काट कर उसमें हल्का हल्का मैंने ऑयल लगा दिया है और लगाने के बाद में इस तरह से donut को रख दिया। ऑयल लगाने से वो donut चिपकेगा नहीं उसमें और आसानी से वो निकल जाएगा। उसके बाद में मैंने यहाँ पर जो प्लास्टिक रैप होता है ना उससे अच्छे से ढक दिया है ताकि ये अच्छे से फूल जाए और ऊपर का जो ये है सरफेस है वो ड्राई ना हो। तो इस तरह से हमने donut को डाल दिया है गरम तेल में। अब एक तरफ जब इस तरह का कलर आ जाएगा ना तो हमने इसको टर्न कर देना है और हमें इसको ना मीडियम हीट में ही हमको फ्राई करना है। तो इस तरह से फ्राई करने के बाद में हमारा donut जो है दोनों साइड से पक गया है, तो मैंने इसे निकाल लिया। आप देख सकते हैं बहुत सारा donut मेरा बन गया था, आठ कप जो मैंने लिया था ना, क्योंकि मेरे घर में जो मेरे बच्चे हैं बहुत पसंद करते हैं इसको, मेरे हस्बैंड भी बहुत पसंद करते हैं, तो मैं ज़्यादा बना देती हूँ। तो अभी शाम का टाइम है, कल स्कूल के लिए भी ये लोग स्नैक्स लेकर जाएंगे, तो अभी भी पड़ा है। अभी नेक्स्ट डे है जब मैं ये वॉइस आपको वॉइस ओवर कर रही हूँ, तो अभी स्कूल लेकर चले गए, फिर भी अभी भी है बहुत सारा। <laughs> तो यहाँ पर मैंने Dark chocolate लिया है और एक White chocolate लिया है, दोनों को मैंने थर्टी सेकेंड थर्टी सेकेंड के लिए माइक्रोवेव कर लिया और इस इस तरह से इसे मेल्ट कर लिया है। चॉकलेट को आप थोड़ा सा कट करके डालना, उसके बाद में जल्दी से मेल्ट हो जाएगा। तो यहाँ पर हमारा दोनों चॉकलेट रेडी है। अब मैं एक जो donut है इसे ब्लैक चॉकलेट जो Dark chocolate है ना उसमें डिप करके White chocolate को ऊपर से इस तरह से डाल दूँगी, तो एक डिज़ाइन बन जाता है। तो अब यहाँ पर इसको White chocolate में डिप करके ऊपर से Dark chocolate डाल दूँगी, तो ऐसे क्या होता है ना वो डिज़ाइन उभर के आता है। तो अगर आप Dark chocolate में डार्क डालेंगे, White chocolate में वाइट डालेंगे तो वो दिखाई नहीं देगा। तो इस तरह से करने के बाद में हमने यहाँ पर अभी White chocolate में भी मैं डाल रही हूँ। डालने के बाद में हमारे सारे donuts जो है हो गया। तो एक में मैं स्प्रिंकल डाल रही हूँ, आपके पास जो भी है आप वो डाल सकते हैं। उसके बाद में इसको मैंने जो है शुगर पाउडर ऊपर से डस्ट करके डाला है और एक जो है मैंने ग्लेज जो बनाया था शुगर का उसमें डिप किया था, तो वो मैं आपको नहीं दिखा पाई। तो thank you so much for watching my video. Bye, take care.